तो आज इस बैच का आखिरी वीडियो होगा मेरे तरफ से। आप लोगों के साथ फ़ेज़ टू से जो सफ़र शुरू हुआ था मेरा और आपका, वो काफ़ी बेहतरीन रहा और आप लोगों का सहयोग रहा और हर टॉपिक पर मैंने वीडियो बनाकर आप लोगों का हेल्प भी किया। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट यही रहेगा कि जितने भी इस चैनल से लड़के जुड़े हुए हैं, चाहे गर्ल्स हो चाहे बॉयज़ हो, जितने भी कैंडिडेट्स इस चैनल से जुड़े हुए हैं, अब जाकर आपका एक ही काम है कि एटीएस पर अच्छे से वहाँ पर ट्रेनिंग करना है और जितना बात हम इस वीडियो के अंदर बोलेंगे उसको फॉलो भी करना है। अगर आप एक सुखी संपन्न एटीएस के अंदर में ज़िंदगी चाहते हैं कि मज़े से आपका ट्रेनिंग कट जाए, कुछ पता भी ना चले ट्रेनिंग कब ख़त्म हुआ, तो मेरा इस वीडियो को बिना स्किप किए आपको वॉच करना पड़ेगा अगर अच्छा लाइफ बिताना चाहते हैं एटीएस के अंदर तो। क्योंकि इस वीडियो में हम वही बात करेंगे जो आपका एटीएस में कराया जाएगा और, और उस चीज़ से जो चीज़ हम बोलेंगे उससे आपको दूर भी रहना है, ठीक। ओवर स्मार्ट नहीं बनना है, दूर रहना है, ठीक है ना। और बाकी जितने भी नए वाले कैंडिडेट्स हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस तरह का वीडियो आप लोगों से भी मिस ना हो। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। देखो, सबसे पहला हम चीज़ ये बताएंगे, पॉइंट नंबर वन मेरा ये रहेगा, जितना भी आज डाउट है ना आपका हम क्लियर कर देंगे। इस बैच से रिलेटेड जो भी डाउट है वो लास्ट में भी क्लियर करेंगे। पहले हम ये देख लेते हैं कि एटीएस में जाने के बाद किन चीज़ों से आपको दूर रहना है, क्या नहीं करना है, क्या करना है। इस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि बाईस वीक का ट्रेनिंग होगा आपका, दो महीने टेट्रा होगा। टेट्रा में तो उतना आफत नहीं है जितना आपका इस वाले में आफत है, ठीक है। तो इस आफत को दूर करने के लिए आपके लिए हम रामबाण बता देते हैं ताकि वहाँ पर जाने के बाद आपका जीवन है जो काफ़ी बढ़िया से बीत जाए बाईस वीक में, ठीक। तो पहला नंबर चीज़ कि वहाँ कुछ भी बनना नहीं है आपको, ठीक है। कोई भी अपॉइंटमेंट आता है उसको एक्सेप्ट मत करना। मेरे तरफ से यही राय रहेगा कि कोई भी अपॉइंटमेंट आएगा एक्सेप्ट बिल्कुल भी नहीं करना है आपको, ना कर देना, ठीक। पहला नंबर पॉइंट हो गया। दूसरा नंबर पॉइंट, ड्रिल कंपटीशन आपका होगा, भाग नहीं लेना है। इंस्ट्रक्टर आपको मतलब कि जज करने के लिए बोलेगा करने के लिए, ठीक है। आपका एक ट्रायल इंस्ट्रक्टर लेगा, तो इंस्ट्रक्टर आपका ट्रायल लेगा, बट वो ट्रायल में आपको गलती कर देना है, ठीक है। उल्टा सीधा करना है ताकि वो आपको साइड में छांट कर बाहर निकाल दे। अगर आप पास हो जाओगे ट्रायल के अंदर में तो आपको मतलब कि ड्रिल कंपटीशन कराने को बोलेगा, ठीक है। इस कंपटीशन के अंदर होगा क्या नो कि आपको टाइम तक नहीं मिलेगा, पंद्रह दिन तक आपको रेस्ट तक नहीं मिलेगा, पंद्रह दिन तक ये कंपटीशन चलेगा, रेस्ट तक नहीं मिलेगा। तो अच्छा है कि अगर वो आपको जज करने के लिए कराए भी तो उसमें गलती करके आपको बाहर हो जाना है, छांट देगा आपको, ठीक है, कि छांटे हमको, हम गलती कर दे, ठीक।
अगर पास करोगे तो तुम्हारा पंद्रह दिन तक कोई भी रेस्ट करने का सवाल ही नहीं पैदा होता है, ठीक है। पाँच मिनट का रेस्ट मिलेगा दिन में, बाकी तुम करते रह जाओगे फिर। तो इसीलिए हमारा यहाँ से ड्रिल कंपटीशन के लिए नो रहेगा और भाग मत लेना उसमें। तो दो नंबर पॉइंट क्लियर हो गया। तीसरा नंबर पॉइंट, ठीक है, तीसरा नंबर पॉइंट, किसी भी इंस्ट्रक्टर के नज़र में नहीं आना है, इस बात को याद रखना। पॉइंट नंबर थ्री क्या है, किसी भी इंस्ट्रक्टर के नज़र में बिल्कुल भी ना आना, समझ गए। चौथा नंबर पॉइंट, भीड़ के हिस्सा बनकर हमेशा रहना है आपको, इस बात को याद रखना। अगर मेरा बात अगर भूल जाओगे, क्योंकि वहाँ पर फ़ोन जमा हो जाएगा, फ़ोन ले भी जा सकते हो अगर तुम्हारे पास अच्छा खासा माइंड, मतलब कि दिमाग लगाना पड़ेगा थोड़ा फ़ोन ले जाने के लिए, बट हमारे तरफ से फ़ोन के लिए नो ही रहेगा, ठीक है, जमा ही कर देना। बट डायरी ज़रूर अपना रखना है, डायरी में वो चीज़ को नोट करके रखना जो तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे तुम्हारा मम्मी पापा का नंबर हो गया, वहाँ पर जाने के बाद केवल संडे को ही तुमको बात करने को मौका मिलेगा, दस मिनट का टाइम मिलेगा सर्विस वाला फ़ोन से, बस संडे को छुट्टी मिलेगा तुमको। संडे को छुट्टी में वो बता दे कि टाइम तक नहीं मिलेगा, दस मिनट फ़ोन के लिए मिलता है, कॉल वॉल लगाना है तो लगा सकते हो, बाकी साफ़ सफाई में अपना बिलेट का तुम्हारा वो पूरा दिन निकल जाएगा। कपड़ा हो गया, ये हो गया, सारा गंदा, मतलब कि पूरा जो वीक का तुम गंदगी फैला कर रखते हो उसी में तुम्हारा समय निकल जाएगा। तो दस मिनट का टाइम मिलता है, कॉल लगाना होगा, पेरेंट्स से बात करना होगा, किसी से भी बात करना होगा, तो डायरी एक रखना अपना, डायरी में नंबर को नोट करके ले जाना, ठीक है। फ़ोन भी अपने साथ ले जाना, वहाँ जमा करा देना, अगर लेकर चले जाओगे तो वेल एंड बेटर है, नहीं लेकर जा सकते हो तो जमा करा देना, जमा हो जाएगा। फिर वो ट्रेनिंग के बाद आपको मिलेगा, बाईस वीक का ट्रेनिंग ख़त्म कराने के बाद पीओपी जब हो जाएगा, पीओपी के पहले ही दे देंगे वो, पासिंग आउट परेड के पहले आपको मोबाइल मिल जाएगा, ठीक। तो जमा कर सकते हो वहाँ पर, यहाँ तक मतलब वहाँ तक ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ जमा कर देना। अब हम आते हैं, भीड़ का हिस्सा नहीं बनना है, ये बिल्कुल इस बात को मान के चलना, भीड़ का हिस्सा बनकर नहीं रहना है, सॉरी भीड़ का हिस्सा बनकर तुमको रहना है, नहीं रहने का सवाल नहीं है, रहना है तुमको, भीड़ में ही हमेशा रहना है, ठीक। इंस्ट्रक्टर के नज़र में नहीं आना है, भीड़ के हिस्सा बनकर बिल्कुल रहना है, ठीक। कोई भी काम नहीं करना, इस बात को ध्यान में रखना, ठीक। पहला नंबर पॉइंट जो था फिर से रिपीट कर देते हैं, अपॉइंटमेंट आएगा, एक्सेप्ट नहीं करना है, कुछ भी किसी भी चीज़ के लिए हाँ नहीं करना है, ना करना है तुमको, ठीक है। ड्रिल कंपटीशन से दूर रहना है, जज करने के लिए इंस्ट्रक्टर कराए भी तो गलत सलत करके साइड हो जाना, ठीक है, क्योंकि पंद्रह दिन तक फिर तुम्हारा ठुकाई अच्छे से हो जाएगा। फिर उसके बाद तुम्हारा दो नंबर पॉइंट हो गया, तीन नंबर किसी भी इंस्ट्रक्टर के नज़र में नहीं आना है, तीसरा मेरा पॉइंट है। चौथा मेरा पॉइंट है, भीड़ के हिस्सा बनकर रहना है, भीड़ का हिस्सा बनकर चौथा नंबर पॉइंट था मेरा रहना है, कोई भी काम नहीं करना है। पांचवा नंबर पॉइंट है, अब करना क्या है फिर, अब तुमको करना ये है कि बीओ बनकर रहना है।
बीओ बनना है, दिन भर आपका आराम मिलेगा। बीओ बनोगे दिन भर आपका आराम, आराम से आराम करो, ठीक। उसके बाद दूसरा चीज़ तुमको मेस गार्ड बनना है, तो बीओ और मेस गार्ड बनने के लिए अपना दिलचस्पी ज़्यादा दिखाना, क्योंकि इसमें ज़्यादा मज़ा है। मेस गार्ड बन जाओगे तो तुम्हारा साफ़ सफाई मेस का करना पड़ेगा, और दिन भर खाते रहो मेस में, केला अनार जो मिला उसको चापते रहो, खाते रहो, और मेस का साफ़ सफाई करते रहो, मज़ा लेते रहो, ठीक है। तो बीओ बनना है, दिन भर तुम्हारा दिन भर का आराम मिलेगा। और मेस गार्ड, अगर मेस गार्ड बन जाते हो तो मेस का साफ़ सफाई करो, केला खाओ, अनार खाओ, जो भी मिल रहा है चापते रहो, ठीक। उसके बाद उसके बाद हमारा ये कहना है कि उसके बाद आपका ट्रेड एलोकेशन टेस्ट होता है। उसके बाद ये जो पढ़ाई लिखाई वाला हम चीज़ें बता रहे हैं, ट्रेड एलोकेशन टेस्ट में सब पास हो जाते हैं, तो ज़्यादा दिमाग मत लगाना, ठीक है। ट्रेड एलोकेशन टेस्ट होगा, सब पास हो जाएंगे। उसके बाद ट्रेड आपको मिल जाएगा, बट वो मत समझना कि तुम्हारा ये टेस्ट के हिसाब से ही ट्रेड मिल रहा है, ठीक है। वो ट्रेड पहले से ही वो डिसाइड कर देते हैं कि उनको क्या मिलना होता है, वो मिल जाता है। तो ये टेस्ट का कोई वैल्यू उतना है नहीं, फॉर्मेलिटी है सिर्फ। तो ये तुम्हारा हो जाए एक महीने के बाद ही आपका ट्रेड एलोकेशन टेस्ट मिलने के बाद सबका हो जाता है क्लियर इधर उधर। उसके बाद ट्रेड एलोकेशन टेस्ट हो जाएगा। और हाँ, तुम्हारा जो स्क्वाड्रन होगा, वाई ग्रुप वाले जब जाएंगे यहाँ से, तो वाई ग्रुप वाले मजमूदार स्क्वाड्रन में रहेंगे, एक महीना मजमूदार में वाई वाले रहेंगे। और बाकी एक महीना के बाद ट्रेड आपका बट जाएगा। एक महीना के बाद हर कैंडिडेट जो जिस ट्रेड में था वो दूसरा ट्रेड में इधर उधर बिखर जाता है, ठीक है। और चौदह दिन का सिक रिपोर्ट, मतलब कि बीमारी वाला, चौदह दिन से ज़्यादा तुम नहीं ले सकते हो। अगर कुछ भी मान लो सर्दी हो गया, खांसी हो गया, बुखार हो गया, तो चौदह दिन तक तुमको मिलेगा। मतलब कि पूरा चाहोगे तो एक, अगर तुमको कभी रेस्ट करने का मन किया ना, तो सिक लीव ले सकते हो, मतलब सिक रिपोर्ट अपना करा सकते हो। मान लो कि थोड़ा सा भी खांसी हो गया तो सिक रिपोर्ट लेकर पूरा दिन चिल मारो, मज़ा लो, पूरा दिन का मज़ा हो जाएगा तुम्हारा। आराम से क्या करोगे, एसएमसी चले जाओ, रेस्ट करो वहाँ जाके, ठीक है। ना पीटी ना करो, ना परेड, ना पीटी ना परेड, कुछ नहीं कराएगा तुमसे, आराम से जाकर आराम करोगे एक दिन। तो चौदह दिन का तुम्हारा ये आराम ले सकते हो, मतलब फिर लगातार मत लेना, जब तुमको लगे ना कि हमको थोड़ा रेस्ट चाहिए आज, तो इस सिक रिपोर्ट ले लेना, आराम से काम हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। एसएमसी चल जाओगे, बट ये कोशिश करना कि चौदह दिन से ज़्यादा ना ले, पूरा ट्रेनिंग पीरियड के अंदर में चौदह दिन का ही रखें, बाईस वीक में। ये चौदह दिन मतलब कि ये इंपॉर्टेंट तुम्हारा डे है, थोड़ा सा भी अगर कुछ भी होता है तो ये तुम आराम से एक दिन रेस्ट के लिए ले सकते हो। तो बाईस वीक में चौदह दिन का मज़ा इसमें तुम्हारा हो जाएगा। अगर थोड़ा भी खांसी हुआ, जुकाम हुआ, ठीक है, बुखार हो जाता है, तो एक दिन का सिक रिपोर्ट लो और जाकर एसएमसी में आराम से चिल कर लो। तो ये हो गया तुम्हारा इतना कहानी, ठीक है।
और उसके बाद दूसरा मतलब कि और बाकी और पॉइंट बता देते हैं कि इस बैच के अंदर में गर्ल्स भी जा रही है, ठीक है ना। लतीफ़ स्क्वाड्रन में गर्ल्स को रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि गर्ल्स की तरफ कभी नहीं देखना है, इस बात को ध्यान में रखना, क्योंकि पूरा कैमरा लगा हुआ है। गर्ल्स का स्क्वाड्रन बहुत ही हाई सिक्योरिटी के अंदर है, फैसिलिटी बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का, सिक्योरिटी काफ़ी ज़बरदस्त है, कैमरा बिलेट के अंदर में गर्ल्स का लगा हुआ है, ठीक है। तो गलती से भी इधर उधर छेड़खानी या तुम कुछ भी ऐसी हरकतें करोगे तो इसका पनिशमेंट बहुत ही भयानक होगा। तो लड़कियों से हमेशा दूरी बना कर रखना, नहीं देखना है उनको, वैसे भी तुम्हारा अलग स्क्वाड्रन ही होगा, वो लतीफ़ में रहेगी सब, ठीक। तो इन चीज़ों को हम आज ही बता दिए। मिनी परेड ग्राउंड से लड़की का स्क्वाड्रन सीधे दिखेगा तुमको, मिनी परेड ग्राउंड है ना, वहाँ से लड़की का स्क्वाड्रन दिखेगा, बट देखना मत उधर, ठीक है। वो देख सकती है सब, लेकिन तुम मत देखना कभी भी, इस बात को ध्यान में रखना। और टैब मिलेगा जो सैमसंग वाला, सैमसंग का टैब मिलता है पढ़ाई करने के लिए, अब तुम्हारा वो लिखने वाला काम नहीं मिलता है टैब सैमसंग का, तो उसमें सिम कभी नहीं डालना, इस बात को ध्यान में रखना, सिम मत डालना उस टैब में। टैब में सिम डालोगे बहुत ज़बरदस्त पनिशमेंट मिलेगा इसका, तो कभी मत डालना। और हाँ, एक और बात बता दे, विंग कमांडर हो गए एक शुभम त्यागी, त्यागी जो विंग कमांडर है, इससे हमेशा दूर रहना सब। बहुत ही भयानक विंग कमांडर है, बहुत ज़्यादा भयानक है, लपेट में आ गया ना कोई भी इसका दुर्दशा खराब कर देगा। तो विंग कमांडर शुभम त्यागी से हमेशा दूर ही रहना है, इस बात को नोट कर लेना। जितना हम बातें बोल रहे हैं ना, अपने डायरी में नोट कर लेना, अगर तुम भूलक्कड़ हो, भूल जाओगे ना, हर चीज़ को नोट कर लेना हम क्या क्या बोल रहे हैं, तो इससे हमेशा दूर रहना तुम, ठीक। और बाकी इतना सारा जो बता दी इसको फॉलो करना। और बहुत सारे कैंडिडेट ये भी कहते हैं कि हमको पेरेंट्स से मिलना होगा ट्रेनिंग में, तो कैसे मिलेंगे। देखो बेसिक ट्रेनिंग में पेरेंट्स से नहीं मिल पाओगे, टेट्रा में तुम्हारे पेरेंट्स मिल सकते हैं, बेसिक के अंदर नहीं मिल पाएंगे, ठीक है। तो ये भी हम तुम्हारा डाउट है जो वो क्लियर कर दिए, तो कोई डाउट अपने मन में ना रखना, ठीक। और टोटल छः स्क्वाड्रन होगा, स्क्वाड्रन का भी नाम सुन लो अपना। टोटल छः स्क्वाड्रन में तुम लोग का ट्रेनिंग होगा। मज, मजमूदार एक स्क्वाड्रन होगा, लाल स्क्वाड्रन है, लतीफ़ है, कातरे, सुब्रतो एंड मेहर। छः स्क्वाड्रन है जिसमें सुब्रतो का परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेटर है, बाकी स्क्वाड्रन से कंपेयर करते सुब्रतो थोड़ा सा बढ़िया स्क्वाड्रन है, लेकिन मजमूदार बहुत ही खतरनाक स्क्वाड्रन है, ठीक है। इसका इतिहास बहुत ही भयानक है, बट इसमें वाई वाले जाएंगे तो वो रैंक के हिसाब से ही मिलेगा, ऐसा मत सोचना, तुम्हारा जो रैंक है उसके हिसाब से ही मिलेगा। तो वाई वाले तो पूरा लपेट में आ जाएंगे मजमूदार के अंदर में ही। तो एक महीना इसमें रहोगे, बाकी उसके बाद जब स्क्वाड्रन अपडेट हो जाएगा, चेंज होगा, तो सब इधर उधर इधर को उधर हो जाएंगे, ठीक।
तो कुछ इस तरह का आप लोगों का पूरा था, जो चीज़ हम बताएं उसको आप लोग फॉलो करिएगा। देखो कोई भी लड़का हो या लड़की इस चीज़ को इग्नोर ना करना, जितना हमने बताया ये चीज़ें आपको वहाँ पर करना है। अगर आपको बढ़िया ज़िंदगी बिताना है बाईस वीक का एटीएस के अंदर में, तो ये चीज़ें आपको करना पड़ेगा, ठीक। छुट्टी का कोई चांस नहीं है। एटीएस के अंदर ट्रेनिंग पीरियड में बाईस वीक वाले में छुट्टी नहीं मिलेगा, टेट्रा के बाद ही छुट्टी मिलेगा। बाईस वीक का ट्रेनिंग करने के बाद टेट्रा होगा दो महीने का, उसके बाद चौदह दिन का तुमको छुट्टी दिया जाएगा घर आने का। टेट्रा कंप्लीट करने के बाद चौदह दिन के बाद घर आओगे, सॉरी टेट्रा करने के मतलब कंप्लीट हो जाने के बाद आपका चौदह दिन के लिए तुम घर आओगे, मात्र दो वीक का ही छुट्टी मिलेगा, ओनली टू वीक्स, ठीक है। तो टेट्रा कंप्लीट करने के बाद ही मिलेगा। तो मतलब बाईस वीक उधर बिताओगे, उसके बाद टेट्रा के लिए निकलोगे, वहीं से एटीएस से ही टेट्रा के लिए बैंगलोर में ही आपका होगा, निकलोगे, टेट्रा कंप्लीट, दो वीक के लिए घर आओगे, ठीक है। और बाकी और सवाल था आप लोगों का कि वहाँ पर जाने के बाद ग्रेजुएशन का क्या होगा। ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट करवा देगा सब, ठीक है। ग्रेजुएशन चार साल के अंदर में जिनका भी छूटेगा चार साल में ग्रेजुएशन आपका हो जाएगा, तो उसके लिए ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ग्रेजुएशन हो जाएगा आपका। तो ग्रेजुएशन आपका मतलब ये मत सोचिएगा कि नहीं नहीं कर पाएंगे कुछ भी ऐसा, वो हो जाएगा आपका। बाकी सिविल एग्ज़ाम आप नहीं दे पाओगे, ट्रेनिंग पीरियड के अंदर में कोई भी एग्ज़ाम सिविल का नहीं दे पाओगे। ओनली एग्ज़ाम दे पाओगे किसका, नेवी का, एयरफोर्स का और आर्मी का। ये तीनों सेनाओं का एग्ज़ाम नहीं, यानी कि डिफेंस का एग्ज़ाम तुम दे सकते हो, चाहे एसएसबी हो चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो आपका। डिफेंस से रिलेटेड अगर आपका एग्ज़ाम है तो आप ट्रेनिंग पीरियड के अंदर में एग्ज़ाम दे सकते हो, बट सिविल का एग्ज़ाम के लिए अलाउड नहीं किया जाएगा, समझ गए। और फ़ोन का हम बात बता ही दिए, फ़ोन के लिए आपको दस मिनट संडे को मिलेगा। संडे आपका छुट्टी वाला दिन रहता है, बट वो नाम के लिए छुट्टी वाला दिन होता है, काम काफ़ी ज़्यादा रहता है, ठीक है, आपका ही काम रहता है, मतलब कि साफ़ सफाई ये वो पूरा वीक का जितना भी कचरा फचरा फैला कर आपने रखा हुआ है गंदगी, उसको साफ़ करना पड़ेगा आपको। तो ये सब आपका चलता रहेगा। मेस का खाना बहुत ही ज़बरदस्त मिलेगा, ज़बरदस्त क्वालिटी का खाना है, जो चाहोगे चिकन विकन सब कुछ अवेलेबल है, तो उसके लिए टेंशन वेंशन नहीं लेना है, ठीक है। मस्त ट्रेनिंग करो, जो चीज़ें हमने बताया है उसी को तुमको फॉलो करना है। अगर एक बढ़िया सा ट्रेनिंग के अंदर मतलब कि कोई दिक्कत ना हो चाहते हो तो इस चीज़ को फॉलो करना है जितना हमने बताया। क्या करना है, बीओ बनना है, मेस गार्ड बनना है, ठीक है, इंस्ट्रक्टर के नज़र में नहीं आना है, भीड़ का हिस्सा बनकर हमेशा रहना है तुमको, अपॉइंटमेंट को बिल्कुल ना करना है, यस मत करना, ड्रिल वाला जो कंपटीशन है उससे दूर रहना है। तो इन इन कुछ चीज़ों को मतलब कि कुल मिलाकर जितना हम बताएं इसको अगर फॉलो कर लिए तो तुम्हारा बाईस वीक बहुत बढ़िया से बीत जाएगा, समझ गए। बस इतना काम करना है। अब बोलोगे कि भैया फिर परमानेंट के लिए क्या रूल है, तो देखो अभी इसको करना तुम, ठीक है, जितना एग्ज़ाम होगा ना उस समय बढ़िया काम करना, लेकिन ये सब चीज़ें से अभी तुम्हारा थोड़ा सा दूरी बना कर रखना है ताकि तुमको ज़्यादा लोड ना पड़े। हम ये चाहते हैं कि ज़्यादा तुम घसीटे मत जाओ वहाँ पर काम के लिए।
और उस विंग कमांडर से दूर रहना, त्यागी से। त्यागी बहुत ही खतरनाक विंग कमांडर है, ठीक है। ये कहीं भी दिखे ना, इसे कभी भी दूरी बना कर रखना, पकड़ाने पर बहुत ज़्यादा रिलाई करेगा ये, ठीक। तो विंग कमांडर त्यागी से दूर रहना। तो ये पूरा एटीएस का आपका लेखा जोखा हमने क्लियर कर दिया। मेडिकल बहुत ही ईजी होगा, कोई भी लड़का बाहर नहीं होगा, वेट ज़्यादा हो कम हो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, तुम पर जाओ आराम से चिल करो, कोई बार नहीं होगा, ठीक। सारे के सारे बच्चे वहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, बस वो थोड़ा सा आप ये देखना कि सीरियस इंजरी ना हो, बाकी तुम्हारा क्या पॉइंट था क्या नहीं था सब क्लियर हो जाएगा, ठीक। मेरे तरफ से सारे कैंडिडेट पास हो जाएंगे, बस ये हो कि थोड़ा सा सीरियस इंजरी ना हो, इंजरी सीरियस को मतलब कि सीरियस इंजरी को छुड़ा कर बाकी ऑल पॉइंट तुम्हारा कोई भी दिक्कत नहीं, सारे के सारे लड़के फाइनल मेडिकल के अंदर में ले लिए जाते हैं। चालीस मिनट में मेडिकल ख़त्म हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं होगा। मेडिकल को लेकर ज़्यादा सभी ना सोचना, सब के सब वहाँ पर हो जाएंगे, पास हो जाएंगे और सारे के ट्रेनिंग चालू हो जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा अगर कोई भी डाउट बनेगा ना, अब इसके बाद तो हम वीडियो बनाएंगे नहीं, ये तुम लोगों के लिए लास्ट वीडियो था, ताकि जाने के बाद एक बढ़िया सा तुम्हारा लाइफ वहाँ पर बीत जाए, कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। क्योंकि हमको, हम चाहते हैं ऐसा कि देखो आप लोग हमारे साथ जुड़े हो तो एक इमोशनल बॉन्डिंग हो जाता है, तो हम चाहते हैं कि बच्चा कष्ट में ना रहे, कैंडिडेट्स जो हमारे हैं जितने भी मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं लड़के, वो कष्ट में ना रहें, बढ़िया सा उनका एक लाइफ बीत जाए ट्रेनिंग में, हम यही चाहते हैं। और बाकी आप लोग फिर आओ, मिलेंगे हम टेलीग्राम में, चैनल पर भी, ठीक है। बाईस वीक आराम से काटो, फ़ोन वोन ले जाना, जमा कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। बाद में पीओपी के पहले फ़ोन मिलेगा, पासिंग आउट परेड में अपना मम्मी पापा को बुला बुला कर अपना वीडियो सीडियो बनवाना, फ़ोटो खिंचवाना, बट हाँ, और सोशल मीडिया पर मत डालना, मेरा यही कहना है, ठीक है। सोशल मीडिया पर चीज़ें मत डालना, अपने फ़ोन में ही रखना, व्हाट्सएप पे स्टेटस में डालना भी तो कुछ सेलेक्टेड लोगों को चुन के डालना कि हाँ मेरे पे भरोसा ये इधर उधर नहीं कर सकता है, ठीक है। बाकी कोई भी मीडिया, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना फ़ोटो वीडियो सीडियो कुछ भी शेयर नहीं करना चाहिए, इन चीज़ों से दूर रहना। व्हाट्सएप पर डालोगे भी तो सेलेक्ट कर लेना कॉन्टैक्ट लिस्ट को कि मेरे पापा देखेंगे, मेरी मम्मी देखेगी, मेरे ये देखेंगे, मेरे ये, बस चार लोग सेलेक्ट कर लो, बस प्राइवेसी में रहेगा वो। लेकिन बाकी के सोशल मीडिया पर डालोगे तो वहाँ इधर उधर हो सकता है। तो इसीलिए मेरा यही एक सजेशन रहेगा। बाकी डायरी तुम अपना लेकर ज़रूर जाना, डायरी में बहुत सारी चीज़ें नोट करके रखोगे तो काफ़ी बेटर रहेगा, क्योंकि ज़्यादा ज़रूरी है, भूल जाओगे तो दिक्कत ना होगा फिर। चलो तो ठीक है, गुड बाय आप लोगों को इस बैच को। बढ़िया से ट्रेनिंग करिए, एक या दो दिन आपका लास्ट आखिरी घर में बढ़िया से बिता लीजिए। मम्मी पापा के साथ टाइम स्पेंड करिए। हमारा तो चलो हो गया आज का तुम लोगों के साथ लास्ट सेशन था, बट आप अपने पेरेंट्स के साथ जितना दिन रात एक दो दिन बचा हुआ है तो अपने पेरेंट्स के साथ जितना हो सके गपशप मारिए, बातें करिए, क्योंकि बाईस वीक के तक आप अपने पेरेंट्स को देख नहीं पाएंगे, ठीक है। केवल बात कर सकते हैं फ़ोन से, सर्विस वाला देख नहीं पाएंगे। तो जितना हो सके देख लो, बात कर लो, सो लो, उनके साथ बैठ लो, ठीक है। जो मस्ती करना है कर लो एक दो दिन जो हो। और मेरे तरफ से आप लोगों को बेस्ट ऑफ लक ट्रेनिंग के लिए। अच्छे से ट्रेनिंग करिएगा और इन चीज़ों को फॉलो करिएगा, ठीक है। ट्रेनिंग कितना भी हार्ड हो, पनिशमेंट जो भी मिले बस उसको बर्दाश्त कर लेना, क्योंकि बस वो एक से एक महीना थोड़ा सा दिक्कत होगा, एक महीना के बाद मस्ती ही मस्ती है, आराम से मौज करोगे, कोई दिक्कत नहीं है। एक महीना बस तुमको निकाल लेना कैसे भी करके, जो शुरू का फर्स्ट मंथ होगा ना ट्रेनिंग का, वो उसको निकाल लेना, बाकी का जो महीना काफ़ी बढ़िया से बीतेगा आपका, ठीक। तो एक महीना आराम से निकाल लेना, बाकी बढ़िया से बीतेगा, क्योंकि इसीलिए मेहनत की हूँ तुम कि यहाँ तक पहुँचना था, ठीक। वो चीज़ मिला तुमको। चलिए ठीक है, बाकी जितने नए लड़के हैं देख लो, इस बैच को तो हम अलविदा बोल दिए। जो नए कैंडिडेट्स हैं जिनका फेज़ टू होने वाला है, आप लोग भी जुड़ जाओ। जीडी डेली का डेली हो रहा है ग्रुप के अंदर में, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मिशन अग्निवीर Telegram Group का नाम है, सर्च करोगे तो आएगा। तो सर्च करना मिशन अग्निवीर, आपको दिख जाएगा, ठीक है। अगर लिंक से ना खुले तो बाकी चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर जितना हो सके करो, ताकि अगर कोई लड़का मेरे चैनल से नहीं जुड़ा होगा अभी, वो फेज़ टू के लिए बहुत सारा पैसा बर्बाद करने वाला होगा, ठीक है। ऑफलाइन कोचिंग में, ऑनलाइन कोचिंग में जाएगा, दस बीस हज़ार रुपये लगेगा उसका फालतू का। और बाकी जो अभी हमने चीज़ें बताया है एटीएस के अंदर वाला, हो सकता है कि कोई मतलब मोस्टली तो मेरे चैनल से जुड़े ही एटीएस वाले जितने जाने वाले हैं, अगर कोई छूट गया होगा, ठीक है, आपका दोस्त साथी कोई अगर मतलब चैनल से नहीं जुड़ा होगा तो उसको वीडियो शेयर कर दीजिएगा, ताकि एटीएस में जाने के बाद इन इन चीज़ों के चक्कर में वो ना रहे, ठीक है। नहीं तो आप लोग तो बच जाओगे, जो मेरा वीडियो देख लिया वो चलो कुछ हद तक वो सेफ हो जाएगा, उसका मतलब कि बढ़िया मज़े में कटेगा ट्रेनिंग। लेकिन जो मेरा अगर वीडियो नहीं देखा होगा उसका तो कल्याण हो जाएगा फिर। तो इसीलिए जो नहीं देखा होगा उसको शेयर कर देना, ताकि उसका भी लाइफ थोड़ा बेटर वहाँ पर एटीएस के अंदर में बीत जाए।